हाँ तो सभी को study with Sunil Kumar YouTube channel में स्वागत है। तो आप देख सकते हैं कि दरोगा महिला अभ्यर्थियों ने कद की योग्यता घटाने के लिए किया प्रदर्शन। हाँ दोस्तों, इससे पहले भी महिला अभ्यर्थियों ने हाइट को घटाने के लिए प्रदर्शन कर चुकी थी। इसके बाद न्यूज आया था कि सरकार ने उनकी बातों को मान लिया है और जो हाइट है वो घटाकर 155 सेंटीमीटर तय करने की जो है योजना तैयार हो गई है और उसका जो है कैबिनेट में आने वाले समय में कैबिनेट में उसको भेजा जाएगा और कैबिनेट से मंजूरी मिलते ही उसको लागू कर दिया जाएगा। लेकिन समय बीतते गया, उसके बाद जो बातें आई वो दबी की दबी रह गई और कोई परिवर्तन नहीं हुआ। उससे अभ्यर्थियों ने उग्र होकर फिर महिला अभ्यर्थियों ने उग्र होकर योग्यता घटाने के लिए प्रदर्शन किया। तो चलते हैं क्या न्यूज आई है। इससे पहले यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हालांकि ये सरकार को जल्द से जल्द लागू कर देना चाहिए। सरकार को जो हाइट है घटाकर 155 सेंटीमीटर कर ही देना चाहिए। फिर भी देखते हैं, सबसे पहले न्यूज को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं, दरोगा की महिला अभ्यर्थियों ने गुरुवार को कद घटाने की मांग को लेकर कारगिल चौक पर घंटों प्रदर्शन किया। सभी महिलाएं काफ़ी आक्रोशित थी, सभी बीच सड़कों पर बैठ गई और आक्रोशित होना तय है क्योंकि उनको बातों को मान लिया गया था और फिर मानने के बाद फिर कोई परिवर्तन नहीं किया गया। तो इससे एक चलते हैं, इसके बाद देखते हैं बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग की ओर से एसआई की नियुक्ति के लिए समान ओबीसी और ईबीसी के 160 सेंटीमीटर कद की अर्हता तय की गई है। इसी का विरोध करने के लिए महिला अभ्यर्थी कारगिल चौक पर पहुंची थी। ये कद घटाकर 155 सेंटीमीटर की मांग कर रही थी। हालांकि कद को घटाकर 155 सेंटीमीटर कर ही दिया जाना चाहिए क्योंकि बाकी जितने भी स्टेट हैं वहां 155 का 155 से भी कम हाइट के महिला अभ्यर्थियों का सिलेक्शन किया जाता है। अभ्यर्थियों ने पाँच घंटे तक आंदोलन किया। इसके बाद दो आंदोलनकारी महिला अभ्यर्थियों को गृह सचिव आमिर सुबहानी से मिलाया गया। इसके बाद जाकर आंदोलन समाप्त हुआ। अभ्यर्थियों को भरोसा दिलाया गया कि कद की योग्यता घटाई जाएगी। आंदोलनकारी अभ्यर्थियों ने चेतावनी दी कि 48 घंटे के अंदर यदि संशोधन नहीं किया गया तो इससे भी बड़ा आंदोलन होगा। इधर छात्राओं के आंदोलन की वजह से पुलिस को काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ी। बीच सड़क पर छात्राएं बैठ गई। इसके बाद अपनी मांगों को लेकर अड़ी हुई थी, कोई सुनने को तैयार नहीं था, सभी तख्तियां लेकर बैठी थी। अब चलते हैं कि अन्य दूसरे राज्यों में जो महिला अभ्यर्थियों की हाइट है कितनी है। अब देख सकते हैं महिला अभ्यर्थियों का कद 160 सेंटीमीटर करना उचित नहीं है। जी बिल्कुल उचित नहीं है। महिला अभ्यर्थियों की जो हाइट है इससे कम करना बिल्कुल आवश्यक है। आंदोलनकारी अभ्यर्थियों का कहना है कि झारखंड की सब इंस्पेक्टर नियुक्ति में महिला अभ्यर्थियों का कद 148 सेंटीमीटर रखा गया है। उत्तर प्रदेश में एक सौ बावन सेंटीमीटर रखा गया है। दिल्ली में एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखा गया है। हरियाणा में एक सौ सत्तावन, जहाँ की हरियाणा की जो लड़कियाँ हैं वो काफ़ी लंबी होती है, फिर भी वहाँ की जो हाइट है एक सौ सेंटीमीटर है। पश्चिम बंगाल में 155 सेंटीमीटर तय कर गई है। वहीं बिहार में महिला अभ्यर्थियों के लिए 160 सेंटीमीटर करना कहीं से उचित नहीं है। जी बिल्कुल उचित नहीं है, क्योंकि हमारे जो बिहार की जो महिलाएँ का जो औसत हाइट है वो एक सौ बावन सेंटीमीटर है, तो इसलिए कम से कम 155 सेंटीमीटर तो करना ही चाहिए सरकार को। सरकार सुनती है, लेकिन कब सुनती है? जब सरकार को जब तक आंदोलन नहीं होता है, जब तक धरना प्रदर्शन नहीं किया जाता है, तब तक सरकार नहीं सुनती है। और यदि सरकार पहले भी जो था पुरुष अभ्यर्थियों के लिए जो दौड़ था वो छः मिनट था, लेकिन छः मिनट जो था काफ़ी कम था। बहुत सारे जो अभ्यर्थी थे परीक्षा में फाइट करते थे, परीक्षा में अच्छे मार्क्स लाते थे, लेकिन वो क्या होते थे कि उनकी फिजिकल में दौड़ में छट जाते थे। तब जाकर सरकार ने अब है जो छः मिनट तीस सेकंड की, लेकिन उन अभ्यर्थियों का क्या होगा जिन्होंने छः मिनट में दौड़ नहीं पूरा किया, उनका एज समाप्त हो गया, वो अब एग्जाम नहीं निकाल सकते हैं, तो उनका तो गया भविष्य फ्यूचर हो गया। तो हमारी जो सरकार है वो समय पर नहीं सुनती है। सरकार आज न कल जो है 155 सेंटीमीटर का एक सौ बावन सेंटीमीटर भी करेगी, लेकिन अभी करने से कतरा रही है। जब अभी वर्तमान की महिलाएं की यदि एज ख़त्म हो जाए, उनकी परीक्षा की तैयारी समाप्त हो जाए, तब बाद में करेगी। इसलिए समय पूर्व सरकार को चाहिए कि समय से पहले जो है संशोधन करे और सभी महिलाओं को कम से कम मौका दिया जाए। तो यदि चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और हमारे whatsapp ग्रुप से जुड़ने के लिए मैं उसका डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूँगा, वहाँ आप जाकर जुड़ सकते हैं। और यदि आप बिहारदारोगा परीक्षा की तैयारी करते हैं तो उससे संबंधित मटेरियल जो है आपको इस ग्रुप में मिलते हैं। उसके अलावा सुबह आठ बजे लाइव सेशन भी चलाया जाता है जिसमें प्रैक्टिस सेट कराया जाता है। तो सभी को एक बार पुनः धन्यवाद।